Hello Friends, Welcome to the Desk आज की हमारी स्टोरी का नाम है The Greedy Dog Greedy यानि लालची होता है लालची कुत्ता आपने इस स्टोरी के बारे में पहले भी सुना होगा तो चलिए आज हम इस स्टोरी का ट्रांसलेशन करते हैं One day, एक दिन, a stray dog stray dog यानि आवारा कुत्ता was roaming roaming यानि घूमना होता है in search of food खाने की तलाश में एक दिन, एक आवारा कुत्ता घूम रहा था खाने की तलाश में Suddenly, अचानक से he passed, वह गुजरा by the front of a butcher's shop एक कसाई का दुकान बचर्स यानि एक कसाई का दुकान होता है वह कसाई के दुकान के सामने से गुजरा finding मनलब धूनना finding मतलब धूनना a chance, mocha chance मतलब mocha होता है mocha पाके the dog, कुत्ता stole a, कुत्ते ने stole a big piece of meat stole यानि चुराना होता है मांस का बड़ा सा टुकडा चुराया कुत्ते ने कुत्ते ने मांस का बड़ा सा टुकडा चुराया and ran off और भाग गया ran मतलब भागना होता है या run का second form है ran holding it उसको पकड़ के in his mouth अपने मुह में उसके मुह में मुका पाके कुत्ते ने मांस का बड़ा सा टुकडा चुराया और उसको मुह में लेके भाग गया the dog wanted the dog wanted to eat wanted मतलब चाहना होता है या want का second form है wanted eat मतलब खाना होता है कुत्ता खाना चाहता था the piece of meat मांस के टुकडे को खाना चाहता था alone अकेले खाना चाहता था at a lonely place एक अकेली जगह पे खाना चाहता था the dog wanted to eat the piece of meat alone कुत्ता मांस के टुकडे को अकेले खाना चाहता था at a lonely place अकेली जगह पर खाना चाहता था he feared उसे डर था that कि other stray dogs दूसरे जो आवारा कुत्ते हैं might snatch it from him snatch मतलब छीनना होता है उसे छीन सकते हैं he feared उसे डर था that other stray dogs दूसरे आवारा कुत्ते might snatch it from him मांस का टुकड़ा उसे छीन सकते हैं उसे इस कुत्ते को डर था so इसी लिए he ran out वह भाग गया of the town city से बाहर भाग गया वो सहर से बाहर भाग गया to eat the piece of meat at peace peace मतलब शान्ती मांस का जो टुकड़ा उसने चुराया था उसको सान्ती से खाने के लिए वह सहर से भाग गया soon जल्द ही the dog came to a stream came मतलब आना होता है ये come का second form है came और यहाँ पर stream का मतलब होता है धारा पानी की धारा soon जल्द ही the dog came to a stream कुत्ता एक धारा के पास पहुंचा that lay across the way जो उस रास्ते में पढ़ता था it had a wooden bridge over it wooden bridge मतलब लकडी का पुल over it जिसके उपर एक लकडी का पुल था while running दोडते हुए over the bridge over the bridge यानी पुल पर दोडते हुए the dog happened to look into the water of the stream look into the water मतलब पानी में देखना कुत्ते ने पानी के अंदर देखा off the stream धारा के पानी के अंदर देखा as जैसे की the water was very clear very clear मतलब बहुत साफ पानी बहुत ही साफ था he could clearly see clearly see मतलब साफ तरीके से देखना यहां पर see का मतलब होता है देखना वह ठीक से देख रहा था देख पा रहा था his reflection reflection मतलब प्रतिबिंब उसका प्रतिबिंब in water पानी में as the water was very clear जैसे की पानी बहुती साफ था he could clearly see his reflection in the water वह अपना प्रतिबिंब पानी में अच्छे से देख सका the dog could not follow कुत्ता समझ नहीं सका that he was looking at his own reflection looking मतलब देखना होता है वह own reflection मतलब खुद का प्रतिबिंब देख रहा था in the water पानी में the dog could not follow कुत्ता यह नहीं पहचान सका that he was looking at his own reflection in the water वह पानी में अपना प्रतिबिंब देख रहा था वह कुत्ता समझ नहीं सका in street बजाई he उसने thought सोचा यह think का thought मतलब सोचना होता है यह think का second form है thought that यह पानी के अंदर पानी के अंदर वित आ सिमिलर पीस ओफ मीट उसी के जैसा मांस का टुकडा लेके in his mouth उसके मुह में greedy as he was जैसे कि वह कुत्ता लालची था he decided to snatch the meat from the other dog decided मतलब तै करना होता है यह decide का second form है decided और snatch जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया snatch मतलब छीनना होता है उसने तै किया दूसरे डॉग से मांस का टुकडा छीनने का losing no time बिना समय को गवाए the greedy dog sprang sprang मतलब उचलना होता है यह spring का second form है spring at his own reflection अपने खुद के प्रतिबिम पर उचला barking loudly barking loudly का मतलब होता है जोर से भौक के needless to say कहने की जरुरत नहीं है his own piece of meat उसका खुद का मांस का टुकडा dropped into the water dropped मतलब गिर जाना यह drop का second form है dropped यहाँ पर ed लग गया मतलब second form है यह dropped into the water पाने में गिर गया and sank to the bottom of the stream और धारा के तल में bottom of the stream मतलब धारा के तल में दूब गया और sank का मतलब होता है दूबना not only this he had lost his own piece of meat lost मतलब खोना होता है उसने उसके पास जो मांस का टुकडा था वह भी खो दिया and could not get the meat from the other dog even और दूसरे कुत्ते के पास जो और जो दूसरे कुत्ते के पास मीट था वह भी उसे नहीं मिला वह भी वह नहीं पासका the dog lost his piece of meat कुत्ते ने मांस का टुकडा खो दिया only because सिर्फ इसी लिए क्योंकि he was too greedy वहम बहुत ही लालची था despite बावजूद having a piece of meat of his own अपना खुद का मांस का टुकडा खाने की बजाए he wanted to take the share of others वह दूसरे कुत्ते का भी share मांस का टुकडा लेना चाहता था as a result he lost his own even फल स्वरूप उसने उसने उसका मांस का टुकडा भी खो दिया so moral of the story है greediness is a curse लालच एक अभिशाप है कर्श का मतलब होता है अभिशाप so friends अगर आपको इस तरह के वीडियोज अच्छे लगते हैं और आप आगे भी इस तरह के वीडियोज देखना चाहते हैं तो please वीडियो को like, share और comment जरूर करें thanks for watching लोतिं